अकबर बीरबल की कहानी उत की गर्दन बीरबल की सूजबूज और हाजर जवाबी से बादशा अकबर बहुत खुश रहते थे बीरबल किसी भी समस्या का हल चुट्कियों में निकाल देते थे एक दिन बीरबल की चतुराई से खुश होकर बादशा अकबर ने उन्हें इनाम देने की घोशना कर दी काफी समय बीट गया और बादशा इस घोशना के बारे में भूल गए उधर बीरबल इनाम के इंतजार में कब से बैठे थे बीरबल इस उलजन में थे कि वो बादशा अकबर को इनाम की बात कैसे याद दिलाएं एक शाम बादशा अकबर यमुना नदी के किनारे सेर का आनद उठा रहे थे कि उन्हें वहाँ एक उट गूंता हुआ दिखाए दिया उट की गरदन देख राजा ने बीरबल से पोचा बीरबल क्या तुम जानते हो कि उट की गरदन मुरी हुई क्यों होती है बादशा अकबर का सवाल सुनते ही बीरबल को उन्हें इनाम की बात याद दिलाने का मौका मिल गया बीरबल से जट से उत्तर दिया महराज दरसल ये हूट किसी से किया हुआ अपना वादा भूल गया था तब से इसकी गरदन इसी ही है बीरबल ने आगे कहा लोगों का यह मानना है कि जो भी व्यक्ति अपना किया हुआ वादा भूल जाता है उसकी गरदन इसी तरह मुर जाती है बीरबल की बात सुनकर बादशा हैरान हो गए और उन्हें बीरबल से किया हुआ अपना वादा याद आ गया उन्होंने बीरबल से जल्दी महल चलने को कहा महल पहुँचते ही बादशा अकबर ने बीरबल को इनाम दिया और उससे पूछा मेरी गरदन उट की तरह तो नहीं हो जाएगी न बीरबल ने मुस्कुरा कर जवाब दिया नहीं महाराज ये सुनकर बादशा और बीरबल दोनों ठहाके लगा कर हंस दिये इस तरह बीरबल ने बादशा अकबर को नाराज किये बगेर उन्हें अपना किया हुआ वादा याद दिलाया और अपना इनाम लिया कहानी से सीख इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें किसी से किया हुआ अपना वादा पूरा जरूर करना चाहिए